यूटूब चैनल परिक्साइब पार्टी में आप सभी का हर्दिक श्वागत है गुड इवनिंग टू अलो फ्यू मेरी तू चलिए यह जो हमारी क्लास है इंगलिस के हम क्लास करें यूजी सी नैट के हम तैयारी करें आज का जो पेपर है आपका पेपर टू जून में जो आ स्क्रेंट में में आपके जाएगा तर्ड़ी आपको के सब्यब्पर आपको मिलने वाले याए-थिए-द्व के तक के सभी फ़ी प्यापर मिलने वाले है तो 2010 से परशल है आस नियुक्त के सभी परो hijos से हिन जो जून में आपका पेपर हुआ था 2012 में वह हम पेपर करेगे चले टाइम वेश्ट ना करते हैं अपने कोश्चन के और बढ़ते हैं कोश्चन फर्स्ट आपका है तू रैफर टू दा अन रिजोलवेबल डिफिकल्टीज अटेक्स्ट में ओपन अप डैरिडा मेक्स यूज ओव दर टर्म ओप्शन अपूरिया ओप्शन भी डिफ्रेंस ओप्शन सी एरसूर ओप्शन डिस सप्लिमेंट तो राइट आंसर के आ अमंग दा फॉलोइंग इंगलेश प्लेड राइट साइस कृप्टिट दा फिल्म साक्ष्पिया इन लव ऑप्शन ए हैरल्ड पिंटर ओप्शन भी एलन बैनिट ओप्शन सी कैरिल चर्चिल ओप्शन डिटों इस्टोपड तो राइट आंसर क्या आपका ओप्शन डिटो और यानि आपको अरेंज करना है काला करूम अनुशार जो आपका प्रसेज रिलिक्स ओफ एशेंट इंगलिस पोईट्री तो इससे आपको अरेंज करना है तो यह कैसे सबसे इसका जो यह पहले आपका फॉर्थ होगा दैन आपका थर्ड दैन फर्स्ट और सेकिन तो आपको दिखता है 4312 नेक्स्ट अब आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर फॉर्थ विच ओव दा फॉलोइंग इंप्लोई आ नेरेटिव इस्ट्रक्टर इन विच दा मेन एक्शन इस रिलेड एट सेकिंड हैंड थ्रो एंड इन इन क्लोजिंग फिरें स्टोरी ऑप्शन संस द्लवर्ष ऑफिटन दीन क्लोरी ऑफशन दी ओफ डार्फ तरै तुमड है ऑप्शन दी रोत और्ग्नाइश कोशन फॉर्थ खया थौड़ का नुथे सिध्रवाइट मूमंट वाज हरौण गीटरड था वह कहनु हॉर्पा से लेडी ग्रोगिन एड़्वर्ट मार्ट नोप्शन भी जोनेटन सिफ्ट एंड इस कंटम्प्रेरिश ओप्शन सी एच रुमन एड़वर्ड एर्विंग एंड जोन एर्विन ओप्शन दी ओसकर वाल्ड एंड इस कंटम्प्रेरिश तो राइट अंसर क्या आपका ओप्शन ए डबलू भी इट्स लेडि ग्रोग्री एड़वर्ड मेरिटन कोशन नमबर फिफ्ट का ओप्शन नमबर ए राइट आंसर एंड नेक्स्ट आपका कोशन है कोशन नमबर शिक्स्ट विच पोयम बाइचूसर वाज रिटन उन देथ ऑप बलंची वाइफ ऑफ जोन ओफ गॉंट ऑप्शन ए ट्रोलियस एंड सी आपका राइट आंसर जो पोयम थी जो कवी तो चूसर ने लिखी थी वह पोयम आपकी थी ता बुक ओफ डोचिस नेक्स्ट आपका कोशन है कोशन नमबर सेविंट कोशन सेवन आपका है तर टेजडी ओफ फैरिक्स एंड पोर एक्स इस दा अधर टाइटल ओप्शन ए पर ऑपष्ण एप्सर सेवें पर ओप्श्न पर ऑफ हो बिडाने का है कोशन नमबर एट विढ हूं ओफ दा फोलोइफ पोइट सीज आस्ट्रेलियं तो जो कूछन में आपसे पूछा गया कुरिजर आस्ट्रेलियन जो कवी थै वे खुन से थो तो आश्टेलियन को पोईट आपको बताना कभी इन में से कौन है ऑप्षण ए आश्टिन क्लर्क ओप्षण भी जूडित राइट ओप्षण सी एडविन मियूर ओप्षण डिर्क वैलकॉट तो आश्टेलियन जो पोईट थे वह आपके ते जूडित राइट कोशन नमबर सब्सक्राइट का ओप्षण भी राइट आंस्वर नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर नाइन तो ही फाउंड इट इंग्लिस ब्रिक एंड लैफ्ट मार्बल रिमार्केबल वन ग्रेट राइटर और अनादर हूँ वर दे ऑप्षण ए मिल्टन और साक्षपिय तो राइट आंस्वर के आपका ओप्षण नमबर सी जोंसन ओन राइट और कोश्चन नाइंथ का ओप्षण सी राइट आंस्वर नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर टैंथ कोश्चन टैन आपका है हूँ एमंग दा फॉलोइंग इस अनोबल लोरियेट आंसवर है जिसे नोबल प्राइज दिा गया है तो जो नोबल लोरेट आपका वो सीमाishing है नैक्सट अब आपकाका कोईशन नंबर 11 कोईशन 11 आपका दिया गया है को पूसे निटांच सब्सकों की साथ सबस्ट मैच आपको करना है तो यह आपका आपका नहीं पता है इसमें से आपका एवगा भी होगा सी या डी तो कोश्चन नमबर 11 यह आपने देख लिए नेक्स्ट तब आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर 12 दप्रीडियूमिनेंट टोन स्टी नमठेश्ट प्रोपोजल आर आप्शन एक कोमिक प्रोप्शन भी सुलेंम्न फिल्मिंट होते ट्री ओप्शन दी आई रहनी तो राइट आँसवर्ण आपका एविप्श हो संद्पिड यह सब्सक्राइन सब्सक्राइब लुक्तवर्टा कोश्चन दी आइडली आपक एसवनेस्ट डिकेड केड तो बीगिन सोरड यह सप्टेमर फ़्स थ्यूंट इन आपका पर्चिन नवर बीन आइट कलओ और अपका राइट अंसर आपका स्वापन आपका उप्सक्ण नंबर अपकर इंप 1930s for introducing option a practical criticism option b new criticism option c standard english project option d basic english project तो राइट आंसर क्या आपका option number c standard english project question 14 option c right answer and next question आपका question number 15 in which of the following works does mrs. mela proof appear option a the rivals option bc steps to conquer option c the mysteries of Udolfo option d the way of the world right answer क्या होगा आपका option a the rivals question 15 option a right answer and next आपका question question number 16 question 16 आपका दिया गया है which of the following statement about Christopher Marlowe are true first आपका है Edward second was written in the last year of Marlowe's life second many critics consider Dr. Foster's to be Marlowe's best play see his Spanish stage becomes a close second and the Marlowe was less educated than a sex fear तो इसमें आपका first आपका सही है second आपका सही होगा तो first second आपका true option a में आपको मिला तो option a ही आपका right answer question number 16 का चलिए next अब आपका question a question number 17 आर्ट फोर आर्ट से एक बिकम आरेलिंग क्राई फोर option a दा आस्थेट्स ओप्शन भी दा सिंबोलिस्ट ओप्शन सी दा इमेजिस्ट ओप्शन दी दा आर्ट नो व्यू श्कूल तो right answer क्या आपका option number a question 17 का option a आस्थेट्स आपका right answer नेक्स्ट आपका question a question number 18 confession of an English opm editor is a literary work by option a st call is option भी पीवी से ली option सी थोमस डी क्वीन सी तो right answer क्या आपका question 18 का option सी थोमस डी क्वीन सी आपका right answer नेक्स्ट अब आपका question a question number 19 which of the following statement about the canterbury tells is true option a the journal prologue is appended to the canterbury tells option b in all chooser tells 30 tales in this work option c the canterbury tells remained unfinished at the time of its author's death option d the wife of beth the killer to sir gavin and the franklin are characters and tell you telters in the wind this work to write answer option number a question 19 option is the journal prologue is appended to the canterbury tells next question question number 20 who among the following was a catholic nobelist and intelligence official a film critic and he set his fiction in far away places wrecked by political conflict option a anthony powell option b evelyn wow option c william golding option d gram green तो right answer क्या आपका option number d gram green आपका right answer 20 का option d right answer होगा चलिए नेक्स्ट आपका question is question number 21 match the following milan आपको करना है चलिए यह आपको इसमें दिया गए तो इसका मिलान करना आपको तो तो सबसे पहले जो लिस्ट फरस्ट लिस्ट सेकिंड का मिलान इसमें दिया आपका फिर्स आपका good sense is the body of poetic जीनियस यह क्या हो गया आपका यह हो गया कोलरीज ब्योगर एलफी आ लिट्रियरिया नेक्स्ट आपका पोईटरी इस दा ब्रेट एंडा फाइनर इस्पीट ओफ ओल नौलीज या आपका वर्ट्स वर्थ प्रीफेस टू लाइरिकल बैलेड सी आपका लिट्रेरी इस ओब्जक्ट यह आपका हो गया ब्रूक्स दा फॉर्मेलिस्ट क्रिटिक फॉर्थ आपका नेचर नेवर सैट फॉर्थ इनेज रिच टैपिस्ट्री आज डाइवर्स पोईट्स हैव डन यह आपका सिड़नी डिफेंस एन एपॉलोजी फॉर पोईट्री तो इसका जो स पॉर्थ थार फर्स ऑप्शन सी थार सेकंड फ़स्ट फॉर्थ ऑ्प्षण डी फॉर्थ सैकंड फईस्ट फाइस तर्थ तो राइट आपका अपका नेक्स्ट नुबर आपका नामबट तो आपका दिया इसमें पूचा गया इन वीच ओव दा फॉलोइंग ट्रेवल बु डी फोलोईंग दाएक्वेटर तो डटांसर कि आपका ऑप्शन नमब डी फोलोईंग दाएक्वेटर कोश्चें 22 को डी राइट आंसर है नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन अमब ट्वेंटी त्री से विलियम ब्लेक्व सफेमस पोएम सच है लंदन दशीक रोज एंड the tiger appear in option a songs of innocence option b songs of experience options is the marriage of heaven and hell option division of the daughters of albion to write answer option b songs of experience question 23 option b right answer next question a question number 24 who among the following english artist illustrated the novels of dickens and scott option a richard hogarth option b joshua reynold option c george krishank option d john taniel to write answer option number c george krishank a right answer question 24 option c right answer and next next अब आपका question है question number 25 the last of gulliver's travels is two option a the land of the huynemash option b the land of homo sapiens option c the land of the hurricanes option d the new found land तो right answer क्या होगा आपका option number a आपका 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 question number 26 मेडम मरले का जो पाफ्ष्टर है जो पात्र है वो कौन सा है एक अप्ष्ण सिते जांगल option d the heart is a lonely hunter right answer क्या आपका option number b the portrait of a lady question 26 option b right answer and next question about question number 27 you know which of the following scenes of the wasteland do we have a departure from standard English option a that type is the scene option b the pub scene option c तो राइट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन भी राइट अप्शन 27 का ऑप्शन भी राइट आंसर ए नेक्स्ट कोश्टन अब आपका कोश्टन नमबर 28 दा वर्ट से इट वर दन वैन इस दिट वैन दन दन ट्वेर वैल इत वेर दन क्या होगा आपका ऑप्शन डी मैश बैथ कोश्टन 28 का ऑप्शन डी मैश बैथ आपका राइट आंसर है चलिए नेक्स्ट अब आपका कोश्टन है कोश्टन नमबर 29 यह आपको दिया गया जोन ड्राइडंस एप्शलोम एंड एच्ट फेला ओप्शन ए रिलिजियस फैक्ट ओप्शन बी पॉलिटिकल अलिगोरी ओप्शन सी कोमिक वर्शिप एपिक ओप्शन डी कोमेडी तो राइट आंसर क्या आपका ओप्शन भी पॉलिटिकल अलिगोरी कोश्टन 29 का ओप्शन बी राइट आंसर है नेक्स्ट आपका कोश्टन है कोश्टन नमबर 30 कोश्टन 30 दिए अबका तर्म दा को मेडी ओफ मिनाच्य एज असेटेटेड विद अरली प्लेकोफ ऑप्षान पीडोल मेलेंस प्रभी आपका आपका ओफिंटर ऑफिंटीबिड हार तो एंसेट आपका ओफिंटर कोशन्तर्थेका ओफिंटर यह नॉर था लुटारी नेक्स्ट आपका Option A, Rudyard Kipling died in 1936. Option B, he was born in India but schooled in England. Option C, he returned to India as a police constable in Burma. Option D, he is the author of Jungle Book and Barrack Room Ballads. तो right answer क्या आपका option C, he returned to India as a police constable in Burma. Question number 31 का option C, right answer and next question आपका question number 32. What is the correct combination of the following? तो correct जो combination है वो आपसे पूछा गया है. जो आपका है बाला चंदर रजन तामने दर्ट्री. तो इस लिए आपका है कईका अद्दा डार्क डारिंशर यह आपका हो गया. फिर आपका है second R के नारायन. तो R के जो नारायन है आपका यह क्या है? आपका दर्ट्री रूम आपका है. R के क्या हो गया? R के जो आपका दिया गया है. यह आपका दार्क रूम है फिर आपका दिया गया है थड जो आपका कमला मारकंडिया तो कमला मारकंडिया जो हो गया आपका कोफी डैम्स आपका हो गया जो लाश्ट आपका बसता है रोमन बाशू रोमन बाशू क्या है आपका रोमन जो बाशू आपका है यह आपका हो गया दा तामरिंद ट्री तो यह आपका है तो इसका जो सिक्वेंस बनेगा यह आपका था C D B A यह आपका सिक्वेंस है चलिए अब ऑप्षन जो ता ऑप्षन नंबर A में आपको यह मिलता है सिक्वेंस नेक्स्ट आपका कोश्चन है, कोश्चन नमबर 33, नेम दा पोईट वो चूज इस सक्षीशर और सक्षीशर पोईट, हूम ड्राइडन सेटिरिस इन इस फैमश पोयम, ओप्शन A, जेम्स सिरली और क्रीस सिरली, ओप्शन B, हैंडी ट्रीस और चार सर टिस्टन, ओप्शन C, फ्लेक्ण और तोमस सैडवाउब, ओप्शन D, तोमस पर्शी और सेम्वल पैपिक्स, तो राइट आंसर क्या होगा, आपका, ओप्शन अम्बर C, आपका राइट है, जारड फ्लेक्न और तोमस सैडवेल, कोशन प्वैण कोशन अम्बर 33, का ओप्शन अम्बर C, राइट और रहें नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर 34 इफो का डैस कम स्कने डैस भी फार बिहाइंड सैली और टुदा वेस्ट विंड ओप्षिन ओप्षिन बी ओटम्न समर्ड ओप्षिन सी विंड रेंज ओप्षिन दी स्प्रिंग विंटर तो राइट आंसर क्या होग कि दा फॉलोइंग पैसिज आर्दा वेरी फर्स्ट लाइन ओफ वैल नोन वर्क्स मैच दा लाइन और वर्क्स तो फर्स्ट आपका दिया गया है लेट उस गो दैन यू एंड डिक या आपको दिया गया तो इसका जो सिक्वेंस बनेगा वो क्या बनता है तो इसका जो ऑप ट्रेज़ी ओप्शन ए हम लेट ओप्शन भी दाडचिस ओव मालफी ओप्शन सी वोल पॉन ऑप्शन डी गोर्बड़क तो राइट आंसर क्या आपका ऊप्शन सी वोल पॉन आपका राइट आंसर है नेक्स्ट आपका कॉस्चन है कोशन नंबर 37 वाट इस अधन नियोलिस उसेंस अप्शन डिएन और नुवर्स एंड पहराज तो राइट आंसल के का आपका अप्शन नमबर सी एवर्ड नू ली कोईन्ड और यूसेंस पॉटिशन 37 का option C right answer and next question आपका question number 38 which of the following is not true of Edward said Orientalism चलिए अब आपके यह आपको दिया आपको दिया option number a आपका makes us of four cut concept of discursive formulation option B is one of the founding text of post-colonial theory option C makes use of Barthi's concept of writerly text option D utilizes the gramstick and notion of has a money to write answer क्या आपका option C makes us makes use of Barthi's concept of writerly text question 38 option C right answer next आपका question question number 39 थोमस लवपी को classified poetry into four periods they are option a carbon gold silver and brass option B brass silver gold and diamond option C iron gold silver and brass option D gold platinum silver and diamond to write answer क्या आपका option number C right iron gold silver and brass question 39 का option C right answer next आपका question question number 40 which among the the following novels has more than one ending option A lucky Jim option B the prime of Gene Brody option C the French lieutenant's woman option D the clockwork orange तो राइट answer क्या होगा आपका has Я nor वाकूजिंस आपका अ आपको यहां आपको और सिस्टान आपका स्लेट्मुचंट बिक्णें घंस्ट्मिक्रमिक्टी और क्यां। option number C question 41 option C next question question number 42 which of the following is statement is not correct statement आपकी सही नहीं है correct नहीं है वो आपको बतानी है question number 42 में option a choose use the rhyme royalize tangent form in some of his major पोएम्स नेक्स्ट आपको ओप्षिन है ओप्षिन नमबर बी कि चलिए ओप्षिन नमबर भी आपको दिया गया है चूसर वाइदा ओथर ऑफ दा लिगेंड ऑफ गुडू मैं ऑप्षिन सी चूसर रोट इन इंगलिस वैंडा कोट पोईट्री ओफिस दे वाज रिटन नेम्ड दा गवर्नर तो राइट आंसर क्या आपका ओप्षिन नमबर डी राइट है कोश्चन 42 का चूसर रोट दा बुक नेम्ड दा गवर्नर नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर 43 मैटीरियल फैमिनिज्म स्टडिज इन इक्वैलिटी इन टांस ओप ऑप्ष कोश्चन 43 का ओप्षण सी राइट आंसर है नेक्स्ट आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर 44 कोश्चन 44 आपका दिया गया हूँ एमंग दा फॉलोइंग इस नोटन इनिश राइटर ओप्षण ए ओसकर विल्ड ओप्षण भी ओलिवर गोल्ड स्मीद ओप्षण सी नमबर 45 एंट्रीज इन दा डाइरी ओफ सेम्वेल पैपिज बिगिंस आफ्टर ओप्षण एडरी स्टोरेशन ओप्षण भी दा ग्लोरियस रिवोलूशन ओप्षण सी दारी फोर्मेशन ओप्षण दी दा फ्रेंच रिवोलूशन तो राइट आंसर क्या आपका प्रेंच आपका कोई मुए कुशन ओप्षण नाइपपुल्स ऐंडिया समय कमलादा ओप्षण बी आर पार्थल्ष् necesario तो राइट आंसर क्या आपका आपका आपको करना है चलिए अब इसको मिलान आपको करना है चलिए इसमें मिलान करते आपको यह आपका दिया गया है जेम्स जोसी तो जेम्स जोसी आपका रिचार्ड एल्मन फिर आपका है सैंड्स और आपको क्या हो गया है यह आपका तो इसका जो से क्वैन्स बना वह का बनमता है है कि असक्वैन बनेगी स्पोटन और किसे इसका धीड देंग हो चोक्षण नंबर और एक अपका राइट आंसर है नेक्स तब आपका कोश्चन है कोश्चन नमबर 49 दा पैन इस माइटर दैन दा एश्वर्ड इन एक्जाम्पल ओप ओप्शन एसमिल ओप्शन भी मेज ओप्शन सी कंसिट ओप्शन डी मैटोनीमी तो राइट आंसर क्या होगा आपका प्रशन डी मेटोनीमी कोश्चन फॉटीन आपका राइट आंसर है नेक्स और लास्ट कोश्चन आपका बच्चता है कोश्चन नमबर 50 और एपिलोगी इस ओप्शन एप्शन प्रेफिक्स्ट टॉट एट्ट इंट इंटोचिश इज ऑप्शन भी सफिक्स्ट टॉट्ट टो राइट आंसर को आपका बच्चन नमबर वी आपका राइट एपसके लिए जो किया है जून का दो 1012 का यह पेपर था अगर आपको पर चेस्ट करने लिंक को वीडियो के डिसक्रिप्शन में मिल जाएगा बुक का जिसमें आपको 100 रुपे में 30 पेपर आपको मिलेगे जो 2011 से 22 तक के सभी पेपर आपको एकी जगह मिल जाएगे तो लिंक आपका वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिलने वाला है चलिए जो भी बच्चे चैनल पर नहे है वो चैनल को सब्सक्राइब करके में आपको जादे से जादे आप शेयर कियोए थांक्यू अपक्र में और जो वाला है